नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा इजी सब्ज़ी जो कि झटपट बन के तैयार दस मिनट में हो जाएँगे। तो मैंने यहाँ दो मुट्ठी पालक लिया था। ये फ्रेश पालक है एकदम बिल्कुल, अभी जस्ट मैं मार्केट से लाई हूँ, अभी ही मन कर रहा है बना लूँ। तो मैं इसको अच्छी तरीके से दो तीन पानी से रगड़ रगड़ के धो लूँगी और ये साग बन के बहुत ही जल्दी तैयार होते हैं, ना ज़्यादा तेल लगते हैं, ना ज़्यादा मसाले। ये कोई भी एज के लोग अच्छी तरीके से खा सकते हैं। ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये ठंड के मौसम में ही पालक ज़्यादा मिलते हैं, तो कोशिश करो कि ये सारी सब्जियाँ जो कि सीजनली मिलते हैं वो ज़्यादा खाने की कोशिश करो। तो मैं इसको अच्छा अच्छा मोटा मोटा ही कट कर लूँगी। वैसे भी <clears throat> इसको महीन, सॉरी, इसको महीन काटो या मोटा, ये जल्दी से गल जाते हैं। तो मैंने इसको इस तरीके से कट कर लिया है। और आपको मेरा रेसिपी कैसा लगता है फ्रेंड्स ज़रूर बताना। आप मेरे रेसिपी को कितना लाइक करते हो, कैसा मैं खाना बनाती हूँ, और बताना कि मुझमें क्या प्रॉब्लम है, मैं क्या गलती करती हूँ खाना बनाने में। हो सकता है आप मुझसे अच्छा खाना बनाते हो। तो देखिए मैं सारे पालक को इसी तरीके से काट लूँगी। और मैंने इधर गैस को ऑन करके रखा है, फ्लेम कम करके इधर मैं काट रही हूँ। और इधर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल लिया है जिसमें कि मैं सूखी लाल मिर्च डालूँगी। इसमें सूखी लाल मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा डलता है क्योंकि ये सोनापन होता है ना साग में, तो और सोना करने के लिए इसमें यही डलता है, जीरा नहीं डाल डालना है, सॉरी गला ज़रा ख़राब है मेरा। मैंने इसमें लहसुन डाल दिया है कट करके। चाहो आप अगर लहसुन नहीं खाते हो तो मत डालो, ऐसे तो अच्छा ही लगता है, लहसुन टेस्टी ज़्यादा लगता है। मैंने इसमें एक हरी मिर्च को डाल दिया है तोड़ के, और स्वाद के हिसाब से नमक डालना है। नमक ज़रा कम ही डालना है क्योंकि ये गल के बहुत ही कम हो जाता है। आप इसका क्वांटिटी देख के अगर नमक डालोगे ना तो नमक इसमें ज़्यादा हो जाता है साग में। देखो ये गल के पक्के तैयार हो गए हैं। आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना, कमेंट करना, प्लीज़ फ्रेंड्स मेरा सपोर्ट करना। तो देखिए ये कितना अच्छा बनके तैयार हो गया है विंटर स्पेशल साग, बहुत ही यमी, हेल्दी, टेस्टी। तो मैं मिलूँगी फिर नई रेसिपी के साथ। Thank you very much.